जनसंख्या वितरण व घनत्व। जनसंख्या वितरण व घनत्व का सामान्य अर्थ एक ही माना जाता है, किंतु ये दोनों संकल्पनाएँ अलग अलग है। जनसंख्या के वितरण में स्थानिक वितरण पर अधिक बल दिया जाता है, अर्थात पृथ्वी पर जनसंख्या के स्थितिगत पक्ष पर बल दिया जाता है, जिससे क्षेत्रीय प्रतिरूप को स्पष्ट किया जाता है। जनसंख्या वितरण के क्षेत्रीय प्रतिरूप में रेखीय प्रतिरूप नदी घाटियों में विकीर्ण केंद्रक जनसमूह आदि रूपों में होता है। दूसरी ओर जनसंख्या घनत्व में जनसंख्या आकार व क्षेत्र के आनुपातिक संबंधों पर बल दिया जाता है। जब जनसंख्या वितरण का अध्ययन करते हैं तो जनसंख्या वितरण के प्रारूप पर बल देते हैं, लेकिन घनत्व के अध्ययन में मनुष्य व क्षेत्र अनुपात के मध्य संबंध तलाशने पर ज़ोर दिया जाता है कि किसी क्षेत्र व जनसंख्या के मध्य किस प्रकृति का अनुपात है। इसमें भूमि व जनसंख्या का अनुपात, कृषि योग्य भूमि व जनसंख्या का अनुपात, कृषि में संलग्न जनसंख्या का अनुपात आदि प्रमुख है। इस प्रकार जनसंख्या घनत्व जनसंख्या वितरण से परस्पर संबंधित लेकिन भिन्न संकल्पना है। जनसंख्या वितरण विभिन्न कारकों पर निर्भर करता है। किसी भी देश में जनसंख्या का वितरण व आकर्षण भौगोलिक कारकों पर निर्भर करता है। सामान्य रूप से मानवीय संसाधन को जीविका चलाने के लिए रोज़गार के साधनों की आवश्यकता होती है। यही कारण है कि समतल मैदान सघन बसे हुए क्षेत्र हैं, जो अन्य पठारी व पहाड़ी क्षेत्रों की तुलना में अधिक जनसंख्या को आकर्षित करते हैं।
सन 1911 की जनगणना के अनुसार भारतीय मध्यवर्ती मैदानी क्षेत्र में उत्तर प्रदेश, पंजाब, बिहार, पश्चिम बंगाल, हरियाणा, राजस्थान में जनसंख्या का वितरण अपेक्षाकृत अधिक है। देश की 40 प्रतिशत जनसंख्या इन्हीं क्षेत्रों में निवास करती है। उत्तर प्रदेश सबसे महत्वपूर्ण मैदानी क्षेत्र है, जिसमें कृषि उपयोगिता को ध्यान में रखते हुए देश की कुल जनसंख्या का 16.5 प्रतिशत निवास करता है। इस मैदानी क्षेत्र में जनसंख्या के आकर्षण का कारण न केवल कृषि वरन व्यापार, औद्योगिक इकाइयाँ एवं इनसे जुड़ा यातायात भी महत्वपूर्ण है। जनसंख्या के वितरण में दक्षिण के पठार वाले राज्य द्वितीय स्थान रखते हैं। इस क्षेत्र में महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश आदि आते हैं। तीसरे वर्ग के अंतर्गत सभी नदी घाटी वाले समुद्र तटवर्ती क्षेत्र, उत्तरी पूर्वी पर्वतीय राज्य व राजस्थान का पश्चिमी भाग है, जहाँ यातायात सुविधाओं का अभाव, प्राकृतिक प्रतिकूलता व धरातलीय विषमता के कारण यहाँ जनसंख्या कम है। सर्वाधिक जनसंख्या वितरण गंगा के मैदानी क्षेत्र में है। गंगा के मध्यवर्ती भाग तथा निचले मैदानी भाग के पिचहत्तर जिलों में जनसंख्या का उच्चतम संकेंद्रण मिलता है। भारत में जनसंख्या का वितरण विषम होने के साथ ही प्रमुख विशेषता यह भी है कि यहाँ पर लगभग तीन चौथाई जनसंख्या ग्रामीण है। भारत एक कृषि प्रधान देश है, जिस कारण कृषि को प्रभावित करने वाले कारक ही जनसंख्या के वितरण को नियंत्रित करते हैं। जनसंख्या के वितरण व घनत्व को प्रभावित करने वाले कारक। पहला, धरातल। धरातलीय क्षेत्र की विभिन्न आकृति, पर्वत, पठार, मैदान आदि पर जनसंख्या का असमान वितरण पाया जाता है।
पर्वतीय व पठारी भाग ऊबड़ खाबड़ होने के कारण कृषि, यातायात, निवास आदि के लिए अनुपयुक्त होते हैं। अतः भारत में हिमालय पर्वत में जनसंख्या का वितरण विषम पाया जाता है। यहाँ कृषि योग्य समतल भूमि का अभाव है। यातायात मार्गों का विकास नहीं हो पाता है, लेकिन समतल मैदानी भाग में सर्वाधिक जनसंख्या निवास करती है, क्योंकि इनमें कृषि का सर्वाधिक विकास हुआ है। समतल होने के कारण परिवहन, उद्योग व अन्य क्रियाओं का अत्यधिक संकेंद्रण मैदानी क्षेत्रों में स्थित है। भारत में उत्तर के विशाल गंगा यमुना मैदान, पश्चिमी तथा पूर्वी मैदान में सर्वाधिक जनसंख्या पाई जाती है, क्योंकि मैदानों में मनुष्य की संपूर्ण क्रियाएँ सुचारू रूप से चलती है। अतः उबड़ खाबड़ पर्वतीय व पठारी भाग जनशून्य व समतल मैदानी भागों में सघन जनसंख्या निवास करती है। दूसरा, जलवायु। जनसंख्या वितरण को सबसे अधिक प्रभावित करने वाले कारक में जलवायु का महत्वपूर्ण स्थान है। अति उष्ण, आर्द्र व अत्यधिक शीतल जलवायु मानवीय निवास पर विपरीत प्रभाव डालती है। इसी कारण भारत के उत्तर पश्चिमी भाग में थार रेगिस्तानी मरुस्थल अति उष्ण व शुष्क जलवायु के कारण निम्न जनसंख्या वाला क्षेत्र है। भारत के प्रायद्वीपीय भाग के पूर्व व पश्चिम में वर्षा पर्याप्त होती है, अतः यहाँ सघन जनसंख्या पाई जाती है। इसके अलावा तापमान भी जनसंख्या वितरण को प्रभावित करता है। अति उच्च व अति निम्न तापमान वाले स्थानों पर बहुत कम जनसंख्या निवास करती है, जैसे भारत के हिमालय पर्वतीय क्षेत्र के पास स्थित भाग व दक्षिण का पठार। तीसरा, जल की उपलब्धता। मानव के जीवित रहने के लिए जल एक महत्वपूर्ण संसाधन है। अतः जहाँ जल पर्याप्त मात्रा में उपलब्ध है, वहाँ जनसंख्या का सर्वाधिक वितरण पाया जाता है।
अधिक वर्षा वाले क्षेत्रों में जनसंख्या का वितरण भी अधिक है। भारत के दक्षिण में तटीय मैदान मध्यवर्ती भाग में अधिक वर्षा होती है, अतः यहाँ जनसंख्या भी अधिक पाई जाती है। वर्षा की मात्रा भारत में पूर्व से पश्चिम की ओर कम होती है, वैसे ही जनसंख्या का वितरण भी कम दिखाई देता है। जल की प्रचुर मात्रा में प्राप्ति होने से सिंचाई, पेयजल, औद्योगिक संस्थान, जल विद्युत, परिवहन आदि आर्थिक क्रियाएँ स्थापित होती है। अतः जल की मात्रा के घटने के अनुपात में जनसंख्या की मात्रा भी कम होती जाती है। चौथा कारक है मृदा या मिट्टी। मानव के जीविकोपार्जन हेतु खाद्यान्नों का उत्पादन सर्वाधिक अनिवार्य कारक है। खाद्यान्नों का उत्पादन उपजाऊ मिट्टी में ही होता है। अतः भारत की जनसंख्या का अधिकतम भाग नदियों द्वारा निक्षेपित जलोढ़ मिट्टियों के क्षेत्र में बसा हुआ है। नदियाँ प्रतिवर्ष अपने साथ उपजाऊ जलोढ़ मिट्टी लाती है, जिसे मैदानों में निक्षेपित कर देती है, जिससे यह भाग उपजाऊ होते हैं और इस उपजाऊपन के कारण अधिक कृषि फ़सलें उत्पन्न होती है और इसी कारण इन क्षेत्रों में जनसंख्या का निवास अधिक रहता है। खनिज संसाधन। अन्य भौतिक कारकों के जनसंख्या निवास के विपरीत होते हुए भी यदि संसाधन प्रचुर मात्रा में उपलब्ध है, उन स्थानों में जनसंख्या घनत्व अधिक पाया जाता है, क्योंकि ऐसे क्षेत्रों में औद्योगिकीकरण व यातायात मार्गों का तीव्र विकास होता है और स्थानीय लोगों को रोज़गार प्राप्त होता है। भारत में दामोदर घाटी कोयला क्षेत्र, मरुस्थलीय क्षेत्रों में जिप्सम, गैस, पेट्रोल आदि की प्राप्ति के कारण जनसंख्या वितरण के प्रतिकूल होते हुए इनमें अधिक जनसंख्या पाई जाती है। कृषि उत्पादकता। मानव जीवन के लिए अन्न उत्पादन अति आवश्यक है। इस कारण प्राचीन काल से ही ऐसे क्षेत्र मानव संकेंद्रण के केंद्र रहे हैं, जहाँ कृषिगत फ़सलों का अधिकतम उत्पादन होता है। भारत में ब्रह्मपुत्र, गंगा, यमुना, गोदावरी, कृष्णा, कावेरी व अन्य नदियों के उपजाऊ मिट्टी के मैदानी क्षेत्र कृषि उत्पादकता की दृष्टि से श्रेष्ठ होने के कारण जनसंख्या के अधिक घनत्व व बसावट के केंद्र है। हिमालय पर्वत, रेगिस्तानी क्षेत्र व उत्तरी पूर्वी पहाड़ी राज्यों में कृषि उत्पादकता की कमी के कारण जनसंख्या घनत्व भी कम पाया जाता है। सामाजिक कारक। जनसंख्या का वितरण सामाजिक कारकों जैसे धार्मिक, सांस्कृतिक, भाषा, रहन सहन आदि के द्वारा भी प्रभावित होता है। भारत में हिमालय पर्वतीय क्षेत्र, दक्षिण पठारी क्षेत्र में आदिवासियों में अलगाववादी प्रवृत्ति नहीं होती है। अतः इन क्षेत्रों में कहीं कहीं जनसंख्या समूह में पाई जाती है। कई लोगों का अपनी जन्मभूमि के प्रति लगाव स्थानांतरण को अनावश्यक मानते हैं। अपने प्रिय खाद्य फ़सलों के प्रति लगाव, जैसे भारत के दक्षिणी व दक्षिण पूर्वी भाग में चावल के उत्पादन का कारण जलवायु के साथ इनकी रुचि भी है। इनमें उच्च प्रजनन क्षमता पाई जाती है। धार्मिक विश्वासों के कारण जनसंख्या में वृद्धि होती है। राजनैतिक व आर्थिक कारक। राजनैतिक कारक जैसे असंतोष, असुरक्षा, राजनीतिक उथल पुथल आदि राजनैतिक कारक जनसंख्या के वितरण को अत्यधिक प्रभावित करते हैं। शांत व सुरक्षित स्थानों पर जनसंख्या अधिक पाई जाती है। भारत के जम्मू कश्मीर में पाकिस्तानी आतंकवादी संगठनों व उत्तरी पूर्वी राज्य असम, मेघालय, नागालैंड में बोडो उग्रवादियों के कारण असुरक्षा है। अतः इन भागों में विरल जनसंख्या पाई जाती है, जबकि भारत के अन्य भागों में सुरक्षा के कारण सघन जनसंख्या रहती है। औद्योगिकीकरण, नगरीकरण आदि प्रक्रियाएँ जनसंख्या के वितरण को अत्यधिक प्रभावित करती है। इनके कारण जनसंख्या सघन पाई जाती है। जनसंख्या घनत्व। जनसंख्या वितरण व घनत्व को सामान्यतः एक ही अर्थ में समझ लिया जाता है, जबकि जनसंख्या के वितरण में स्थानिक वितरण, स्थितिगत पक्ष पर बल दिया जाता है, जिससे क्षेत्रीय प्रतिरूप स्पष्ट होता है। दूसरी ओर जनसंख्या घनत्व में जनसंख्या का आकार व क्षेत्र के आनुपातिक संबंधों को महत्वपूर्ण माना जाता है। भू सतह पर जनसंख्या का स्थानिक वितरण के संबंध में अनुपात जनसंख्या घनत्व कहलाता है, जिनके निम्न अलग अलग रूप होते हैं। पहला, गणितीय जनसंख्या घनत्व। दूसरा, आर्थिक या आंकिक घनत्व। तीसरा, कायिक घनत्व। चौथा, कृषि घनत्व और पांचवा, पोषण घनत्व, जो अलग अलग तथ्यों के आधार पर जनसंख्या वितरण को प्रदर्शित करते हैं। जनसंख्या घनत्व का क्षेत्रीय प्रतिरूप। इसके अंतर्गत संपूर्ण देश को संपूर्ण देश को चार प्रमुख जनसंख्या घनत्व वाले क्षेत्रों में विभाजित किया जाता है। पहला, कम घनत्व के क्षेत्र। इसमें देश के उन क्षेत्रों को सम्मिलित करते हैं जिनका जनसंख्या घनत्व 100 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर से कम है। इनमें सिक्किम 86, अरुणाचल प्रदेश 17, मिजोरम 52, अंडमान निकोबार 46 सम्मिलित है। पूर्वांचल व जम्मू कश्मीर में अनुकूल पर्यावरण का अभाव है। इसी प्रकार अंडमान व निकोबार में भौगोलिक दशाएँ अनुकूल नहीं होने के कारण जनसंख्या घनत्व कम पाया जाता है। इसी प्रकार पश्चिमी राजस्थान व कच्छ दलदली क्षेत्र भी न्यून जनसंख्या घनत्व के क्षेत्र है। दूसरा, सामान्य घनत्व वाले क्षेत्र। इनमें उन क्षेत्रों को सम्मिलित करते हैं जिनका घनत्व 100 से 250 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर है, जिनमें जम्मू कश्मीर 124, उत्तराखंड एक सौ नवासी, राजस्थान 200, मध्य प्रदेश 236, नागालैंड 119, मणिपुर 128, मेघालय 132, छत्तीसगढ़ एक सौ नवासी, हिमाचल प्रदेश 125 सम्मिलित है। इनके अतिरिक्त वे क्षेत्र सम्मिलित है जहां राज्य का घनत्व 250 से अधिक है, लेकिन उनमें भी अनेक क्षेत्र पिछड़े होते हैं तथा कम घनत्व के होते हैं, जैसे तेलंगाना, छोटा नागपुर का पठार, गुजरात के शुष्क भाग इसी वर्ग में सम्मिलित है। इनमें उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, मेघालय, मणिपुर, नागालैंड के में धरातलीय विषमता प्रमुख कारण है, जहाँ अधिकांश भाग पहाड़ी होने के कारण जनसंख्या अधिक रहती है। राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ में धरातलीय विषमता के अतिरिक्त जलवायु की प्रतिकूलता कम जनसंख्या का प्रमुख कारण है। मध्यम घनत्व वाले क्षेत्र, वे क्षेत्र जहाँ जनसंख्या दो सौ इक्यावन से 500 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर घनत्व वाले राज्य व केंद्र शासित प्रदेश सम्मिलित है। इनमें गुजरात 308, कर्नाटक 319, आंध्र प्रदेश 308, गोवा तीन सौ चौरानवे, महाराष्ट्र तीन सौ पैंसठ, झारखंड चार सौ चौदह, असम तीन सौ अंठानवे, त्रिपुरा तीन सौ पचास, उड़ीसा दो सौ सत्तर राज्य सम्मिलित है। इन राज्यों में सिंचाई सुविधाओं के कारण कृषि विकास व औद्योगिक विकास के साथ नगरीकरण भी बढ़ा है। गोवा, तमिलनाडु व महाराष्ट्र इस वर्ग के सर्वाधिक नगरीकृत राज्य है। चौथा, उच्च तथा अति उच्च घनत्व वाले क्षेत्र। इस वर्ग में 501 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर से ऊपर वाले क्षेत्रों को सम्मिलित करते हैं। यह देश का सबसे बड़ा क्षेत्र है, जिसमें बिहार 1106, उत्तर प्रदेश आठ सौ उनतीस, पश्चिम बंगाल एक हज़ार अट्ठाईस, पंजाब पाँच सौ इक्यावन, हरियाणा पाँच सौ तिहत्तर, तमिलनाडु पाँच सौ पचपन, केरल आठ सौ साठ, पांडिचेरी दो हज़ार पाँच सौ छियालीस, लक्षद्वीप दो हज़ार एक सौ उनचास, दमन दीव दो हज़ार एक सौ इक्यानवे, चंडीगढ़ नौ हज़ार पाँच सौ अट्ठावन, दिल्ली ग्यारह हज़ार तीन सौ बीस केंद्र शासित प्रदेश सम्मिलित है। इनके अतिरिक्त कुछ ऐसे क्षेत्र भी सम्मिलित है जिनका राज्य स्तर पर घनत्व 500 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर से कम है, लेकिन क्षेत्र विशेष इससे अधिक सघन बसे हुए हैं। इनमें मालाबार तट व तमिलनाडु के उच्च भाग एक हज़ार व्यक्ति प्रति वर्ग kilometre, Mahanadi delta, Godavari delta, Punjab का बारी बिस्त दोआब क्षेत्र। इस संपूर्ण क्षेत्र में समतल उर्वरक मैदान, जलोढ़ मृदाएँ, सिंचाई की पर्याप्त व्यवस्था व औद्योगिक विकास के कारण जनसंख्या सघन बसी हुई है। इस प्रकार विभिन्न भौतिक, सामाजिक, आर्थिक व सांस्कृतिक कारकों के कारण जनसंख्या घनत्व भिन्न भिन्न पाया जाता है।